आजकल सिर्फ भाषणों से इलेक्शन नहीं लड़ते आप। अगर आप समझ रहे हैं कि नाम बदलने से जीत जाएंगे तो मुबारक हो आपको। बीजेपी को हराना, एक बीजेपी एक इलेक्ट्रल मशीनरी है, मशीन की तरह वो लोग काम करते हैं, उस तरह से आपको तैयारी करने की जरूरत।
दोस्तों, एक मुहावरा है, ज्यादा जोगी मठ उजाड़, और ये मुहावरा अभी के यूपीए से बनी 26 दलों वाली इंडिया पार्टी पर बिल्कुल फिट बैठती है। तो हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या एनडीए इंडिया को हरा पाएगा? एनडीए इंडिया को हरा पाएगा? इंडिया को हरा पाएगा?
नहीं।
ये कुछ सुनने में अजीब लग रहा है ना। हम इंडिया में रहकर ये बात कर रहे हैं कि एनडीए इंडिया को हरा पाएगा या नहीं। तो यही तो है इस पार्टी का गेम प्लान, जिसे हम डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो इस पार्टी में कृष्णा की कमी है, कृष्णा नहीं है। देखिए, जब महाभारत का युद्ध चल रहा था तब अर्जुन बहुत चिंतित थे, कैसे वो इस युद्ध में शामिल अपनों पर बाण चलाएं, कैसे उनसे युद्ध करें। और तब भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को बहुत समझाते हुए अपना वो विराट रूप दिखाते हैं, जिसमें वो दिखाते हैं कि दुनिया की हर एक चीज मैं ही हूं, दुनिया की सारी चीजें मेरे ही अंदर हैं, मैं ही दुनिया का कर्ता धर्ता हूं, जो हूं मैं ही हूं, यानी इस पूरे ब्रह्मांड का मालिक मैं ही हूं, मैं ही मोतियों के माला का वो धागा हूं जो सबको एक साथ रखता है। और वही धागा की कमी इस पार्टी में दिखाई दे रही है। तो चलिए इसे हम डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं। देखिए, 2004 के लोकसभा चुनाव में अटल बिहारी वाजपेयी के अगुवाई वाले एनडीए की हार हुई थी। एनडीए की हार के बाद ही यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस यानी कि यूपीए का उदय हुआ था और मनमोहन सिंह के लीडरशिप में 2004 से 2014 यानी कि 10 साल तक सत्ता में रहा। 2014 के लोकसभा चुनाव में पीएम मोदी की ऐसी लहर चली कि कांग्रेस के साथ-साथ यूपीए का भी पतन शुरू हो गया। पीएम नरेंद्र मोदी की अगुवाई में इस चुनाव में एनडीए को शानदार जीत मिली। क्यों मिली? क्योंकि एनडीए के पास एक बहुचर्चित चेहरा था पीएम नरेंद्र मोदी के रूप में, जिसे आगे किया गया। देश को उस वक्त पता था कि अगर एनडीए इलेक्शन जीतती है तो हमें अगला पीएम कौन मिलने वाला है। फिर से 2014 की तरह ही 2019 में एनडीए की यह जीत प्रचंड जीत में बदल गई। क्यों? क्योंकि उस वक्त भी पीएम का उम्मीदवार, पीएम का चेहरा सिर्फ एक था, नरेंद्र मोदी। अब अगले साल यानी कि 2024 में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में मोदी के नेतृत्व वाले एनडीए को सत्ता से बाहर करने के लिए नया विपक्षी गठबंधन तैयार हुआ है और इसका नाम I.N.D.I.A रखा गया है, यानी कि इंडिया। यानी अब 2024 में एनडीए का मुकाबला यूपीए से नहीं बल्कि I.N.D.I.A से होगा, यानी कि इंडिया से होगा। अभी आपसे एक सवाल पूछता हूं कि अभी अगर यूपीए से बना इंडिया जीतती है तो आप किसे प्रधानमंत्री देखना चाहेंगे? इस सवाल के जवाब में कमेंट सेक्शन में हजारों कमेंट दिखेंगे, बट पीएम का नाम बिल्कुल अलग-अलग होगा। सेम कंडीशन इस अलायंस पार्टी की है, जितनी पार्टीज हैं उतने पीएम का नाम है।
तो ये सब देखने के बाद, इतना जानने के बाद, क्या आपको ये नहीं लगता कि इस पार्टी में एक वो धागे की कमी है जो मोतियों के माला को एक साथ रख सकता है, और दूसरी उस कृष्णा के रूप में उस चेयरमैन की कमी है जिसकी सब पूजा कर सके? समझ रहे हैं ना, मैं बात कर रहा हूं उस पीएम के दावेदार के नाम की जो अब तक दिखाई नहीं दिया। यहां तो हर कोई अपने आप को पीएम का दावेदार बता रहा है, चाहे वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हो या अरविंद केजरीवाल, चाहे वो ममता बनर्जी हो या राहुल बाबा, सभी पीएम बनने वाले हैं। बट पीएम की कुर्सी देश में एक ही है। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं कि इंडिया पुराने गठबंधन यानी कि यूपीए से कितना अलग होने वाला है, क्या थॉट्स हो सकते हैं इंडिया नाम रखने के पीछे, और क्या अच्छा और क्या बुरा हो सकता है नए अलायंस पार्टी के लिए। क्या ये एनडीए को हरा पाएगी या नहीं, और इसके लिए हमें यूपीए का इतिहास पे थोड़ा सा नजर डालना होगा कि कैसा रहा है यूपीए का इतिहास, तभी हम समझ पाएंगे कि 2024 में क्या होने वाला है। 2004 में यूपीए के गठन के समय कांग्रेस को 14 पार्टियों ने समर्थन दिया था। कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत यह गठबंधन बना था। कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पर 17 मई 2004 को हस्ताक्षर हुए। इस प्रोग्राम के आधार पर चार लेफ्ट पार्टियां सीपीएम, सीपीआई, आरएसपी और फॉरवर्ड ब्लॉक ने बाहर से समर्थन दिया। 2004 की तरह एनडीए को सत्ता से बाहर करने के लिए इस साल भी इंडिया का गठन हुआ है। हालांकि इस बार विपक्षी पार्टियां लोकसभा चुनाव से पहले ही साथ आ गई हैं। इस नए गठबंधन में कांग्रेस समेत 26 पार्टियां शामिल हैं। 2004 में गठबंधन के नाम पर गहरी चर्चा हुई थी। शुरू में इसका नाम यूनाइटेड सेक्युलर अलायंस या फिर प्रोग्रेसिव सेक्युलर अलायंस रखने का सुझाव दिया गया, लेकिन डीएमके के लेट लीडर एम करुणानिधि ने इस पर आपत्ति जताते हुए कहा था कि तमिल में सेक्युलर का मतलब नॉन रिलीजियस होता है। ऐसे में गठबंधन का नाम प्रोग्रेसिव अलायंस रखने का सजेशन दिया गया। इसे सभी ने एक्सेप्ट कर लिया। ऐसे में इसका नाम यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस यानी कि यूपीए पड़ा। बेंगलुरु में 17-18 जुलाई को हुए बैठक में विपक्षी गठबंधन का नाम टीएमसी चीफ ममता बनर्जी ने सुझाया। राहुल गांधी ने इस पर समर्थन दिया। हालांकि बैठक में नीतीश कुमार ने इस नाम का विरोध भी जताया, जैसा कि वो हमेशा करते आए हैं, लेकिन उनके बातों को अनदेखा किया गया। ज्यादातर नेता इसके पक्ष में थे, ऐसे में इसका नाम इंडिया रखा गया। इसके बाद इंडिया के फुल फॉर्म पर चर्चा हुई और इसका full form Indian National Development Exclusive Alliance finally तय किया गया। अब बड़ा सवाल कि इसके पहले कांग्रेस यूपीए की छत्रछाया में दो बार केंद्र में सरकार बना चुकी है, तो फिर नाम बदलने की जरूरत क्यों पड़ी? तो इसे भी हम समझेंगे। पहले थोड़ा ये वीडियो देखते हैं।
Indian National Developmental Inclusive Alliance मतलब इंडिया। इंडिया जीतेगा, भाजपा हारेगा।
देखिए, एक रिपोर्ट की माने तो इंडिया का 65% पॉपुलेशन 35 के एज के अंदर है और 50% 25 एज के अंदर। इस बात को समझते हुए बीजेपी ने 2019 के इलेक्शन के पहले लगभग दो मिनट का यूथ फॉर मोदी का गेम खेला था, क्योंकि उनको पता था कि देश अभी यंगस्टर्स के हाथों में है, जिसके अंदर देशभक्ति कूट कूट कर भरी होती है।
I would specially urge my young friends to have a look at the Bhagavad Gita.
उसके बाद पीएम नरेंद्र मोदी का यूथ से मिलना जुलना, बालाकोट और सर्जिकल स्ट्राइक, आर्टिकल 370, राम मंदिर जैसा कारनामा तो मानो यंगस्टर्स के लिए पीएम मोदी को देश का रखवाला और उनका दोस्त बना डाला। और लगभग नौ सालों के बाद अपोजिशन को ये बात और ये डेटा शायद समझ में आया कि जिस यंगस्टर्स को पीएम मोदी ने अपनी ओर अट्रैक्ट किया है, उसे इंडिया नाम से इतना प्यार हो चुका है जिसे हारते हुए वो कभी भी नहीं सुन सकते और ना ही देख सकते। साथ में मणिपुर वायलेंस जैसा तड़का इनको साथ में मिल गया। इसीलिए आप किसी भी अपोजिशन लीडर का स्पीच सुन लो, वो इंडिया नाम को कोट करते हुए दिख जाएंगे और इसी इंडिया वर्ड से लोगों के बीच अट्रैक्शन को भुनाने की कोशिश में इंडिया नाम दिया गया। लेकिन शायद ये भूल गए कि ये 19 का दौर नहीं है जहां पर सिर्फ रेडियो से लोगों को न्यूज मिला करता था, लोगों को वही बातें पता चलती थी जो उन्हें बताया जाता था। फॉर्चुनेटली हम 2024 में एंटर करने जा रहे हैं, जिसमें जो बातें हम बताना नहीं भी चाहते वो भी लोगों को पता चल जाता है। आज के यूथ ये समझ चुके हैं कि जॉब तो चाहिए, एजुकेशन तो चाहिए, बट उस एजुकेशन या जॉब का क्या फायदा अगर देश ही गुलामी की ओर चला जाए। और इस लेवल पर पीएम नरेंद्र मोदी ने वही दिखाने की भरपूर कोशिश की है, जिसके वजह से आज भारत के नाम का डंका पूरे वर्ल्ड में बज रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी का तो यहां तक कहना है कि अगर तीसरी बार आया तो भारत वर्ल्ड की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी होगी।
पैसा ही पैसा होगा। मस्त प्लान है।
ये सच है या झूठ, ये तो आप ही बता सकते हैं। अगर आप देखें तो एआईएमआईएम के चीफ ओवैसी ने तो इंडिया अलायंस पार्टी को यहां तक कह दिया कि आपको जमीनी लड़ाई लड़नी होगी। जैसे बीजेपी वाले एक मशीनरीज की तरह काम करते हैं, वैसे ही आपको काम करना पड़ेगा। आपकी कोई मीडिया टीम नहीं है, आपके नाम बदलने से सिर्फ सोचते हैं कि जीत जाएंगे तो संभव नहीं है।
ना आजकल सिर्फ भाषणों से इलेक्शन नहीं लड़ते आप। अगर आप समझ रहे हैं कि नाम बदलने से जीत जाएंगे तो मुबारक हो आपको। बीजेपी को हराना एक बीजेपी एक इलेक्ट्रल मशीनरी है, मशीन की तरह वो लोग काम करते हैं। उस तरह से आपको तैयारी करने की जरूरत।
सोचिए पीएम नरेंद्र मोदी की प्रिडिक्शन कितनी तगड़ी थी कि उन्होंने 2018 के इलेक्शन के पहले ही ये प्रिडिक्शन किया था कि 2023 में भी आप अविश्वास प्रस्ताव लाना, और ये बात उनकी आज सच निकली।
वो शुभकामनाएं मैं आज फिर देना चाहता हूं कि आप इतनी तैयारी करो, इतनी तैयारी करो कि 2023 में फिर से आपको अविश्वास प्रस्ताव लाने का मौका मिले।
एक बात यह समझ नहीं आई कि दुनिया जानती है कि अभी बीजेपी खुद फुल बहुमत में है, खुद के दम पर है, तो ऐसे में अविश्वास प्रस्ताव लाकर इंडिया साबित करना क्या चाहती है? ये खुद के लिए शायद अच्छा सोच रहे हो, बट ऐसा ना हो कि आम पब्लिक ये समझ बैठे कि इंडिया अलायंस पार्टी किसी तरह से खुद को सिर्फ हाईलाइट करना चाहती है। इनको ये समझना होगा कि सिर्फ नाम चेंज कर लेने से ग्राउंड रिपोर्ट बदल नहीं जाएगी। दूसरी बातें सच या झूठ, बट लोगों का मानना है कि यूपीए का नाम दागदार है और भ्रष्टाचार के आरोपों से घिरा हुआ है। इसके अलावा पीएम मोदी के नेतृत्व वाले बीजेपी ने जब भी डायनेस्टी की पॉलिटिक्स और करप्शन के लिए यूपीए की आलोचना की तो उसने वंशवाद की राजनीति के नजरिए से निशाना साधा। वहीं बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने यूपीए पर स्पॉलिएशन, पार्शलिटी और एट्रोसिटी का आरोप लगाया। बेंगलुरु में एक कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री ने विपक्षी गठबंधन को भ्रष्ट और डायनेस्टी की पॉलिटिक्स पर केंद्रित बताया। इसलिए भी नया नाम समय की मांग थी, क्योंकि इससे नए मोर्चे की छवि में सुधार हो सकता था। अगर देखा जाए तो गठबंधन तो बार-बार होता है, बट बहुत जल्द बिखर जाता है। इसके लिए हम थोड़ा ब्रीफली गठबंधन के हिस्ट्री को भी देख लेते हैं। यूपीए का गठबंधन लोकसभा चुनाव के बाद हुआ था, यानी 2004 में जिन पार्टियों ने जितनी सीटें जीती थी उन्हें उसी के हिसाब से सरकार में भागीदारी मिली थी। कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी थी, ऐसे में प्रधानमंत्री भी कांग्रेस पार्टी का बना था। जबकि इंडिया का गठबंधन चुनाव से पहले हुआ है। माना जा रहा है कि नए गठबंधन के सामने सबसे बड़ी चुनौती सीट बंटवारे को लेकर है। इतना ही नहीं, दो दौर की बैठकों में अभी तक प्रधानमंत्री उम्मीदवार को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई। ऐसे में पीएम उम्मीदवार चुनना भी नए गठबंधन के सामने एक बड़ी चुनौती होगी। हालांकि कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे साफ कर चुके हैं कि उनकी पार्टी विपक्षी दलों को सत्ता या फिर पीएम उम्मीदवारी के लिए साथ लाने में नहीं जुटी है। भले ही कांग्रेस पीएम उम्मीदवारी को छोड़ने का ऐलान कर चुकी है, लेकिन जानकारों का मानना है कि कई क्षेत्रीय दलों के नेता पीएम बनने का सपना देख रहे हैं। ऐसे में सीटों के बंटवारे से लेकर पीएम उम्मीदवार के ऐलान तक विपक्षी पार्टियों में टकराव देखने को मिल सकता है। 2004 में लोकसभा चुनाव के बाद यूपीए का गठन हुआ। 22 मई 2004 को मनमोहन सिंह के पीएम पद की शपथ लेने के साथ यूपीए की पहली सरकार बनी। ठीक दो साल बाद ही यूपीए में शामिल पार्टियों का अलग-अलग वजह से बाहर होने का सिलसिला शुरू हुआ। 2006 में तेलंगाना के अलग राज्य के मुद्दे पर चंद्रशेखर राव की पार्टी टीआरसी सबसे पहले यूपीए से बाहर आई। 2007 में एमडीएमके ने यूपीए सरकार पर कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पालन न करने का आरोप लगाया और गठबंधन से समर्थन वापस ले लिया।
2008 में भारत अमेरिका न्यूक्लियर डील को लेकर चार लेफ्ट पार्टियों ने यूपीए सरकार से समर्थन वापस ले लिया। मनमोहन सरकार अल्पमत में आ गई थी। तब मुलायम सिंह यादव की पार्टी सपा ने सरकार को समर्थन देकर बचाया। लालू ने महिला आरक्षण बिल के मुद्दे पर 2010 में समर्थन वापस ले लिया। कांग्रेस को AIMIM, VCK, Sikkim democratic front और बोडोलैंड पीपुल्स फ्रंट ने बिना मंत्री पद के समर्थन दिया था। 2012 में टीएमसी और डीएमके गठबंधन से बाहर आ गए। इसके बाद झारखंड की जेवीएमपी और एआईएमआईएम ने भी समर्थन वापस ले लिया। 2009 के लोकसभा चुनाव में यूपीए ने दो सौ बासठ सीटें जीती। इस चुनाव में कांग्रेस को अकेले 206 सीटें मिली। फिर 2014 के लोकसभा चुनाव में यूपीए को बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा। कांग्रेस 206 से 44 सीटों पर सिमट गई। यूपीए गठबंधन को उनसठ सीटें मिले। वहीं 2019 में कांग्रेस ने बावन सीटें जीती तो यूपीए 90 सीटों तक पहुंच पाया। अब देखना यह है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में यूपीए से बनी इंडिया क्या 90 से सरकार बनने की डिजिट तक पहुंच पाती है या नहीं। हालांकि नए गठबंधन की अगली बैठक मुंबई में हो सकती है। बेंगलुरु बैठक में सुझाव दिया गया कि गठबंधन का एक चेयरपर्सन होना चाहिए। बताया जा रहा है कि इस मुद्दे पर मुंबई में चर्चा होगी और एक नाम पर मुहर लगेगी। इसके अलावा सीटों के बंटवारे पर भी चर्चा होगी। अगले प्रधानमंत्री के रूप में आपका क्या प्रेडिक्शन है, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए।